नमस्कार दोस्तों वेक्टी इंदी में आपका स्वागत है मेरा नाव है विवेक कुमार और मेरे पात है आज यहाँ पर दो नए लॉंचुए सेट एक है रियल्मी का रियल्मी 5S दूसरा है वीबो का यू 20 मैं करने वालों दोना ही फॉन का फॉल कंपेरिजन और आपको बता रहा है जबकि रियल्मी वीबो यू 20 में काफी ज्यादा चेंज यहाँ पर बिलकुल 3D डिजाइन टाइप यहाँ पर आपको मिल रहा है हाला कि ए ग्रीडियन कलर में भी है और शाइनिंग काफी ज्यादा है इसमें एकदम 3D लुक में आपको यू 20 वीबो ने दिया है अधा आपको कॉमपैक्ट लगेगा यू 20 एस कंपेर टू रियल्मी 5S रियल्मी 5S और रियल्मी 5 दोनों की थिकनेस सेम है यहाँ पर जबकि रियल्मी u10 और u20 की थिकनेस सेम है लेकिन डिजाइन में काफी जादा डिफरेंस आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा वाते हैं दूनों शुक्त भूइप ऑर देखते हैं इंटर्ल क्या डिफरेंस आपको यहा पर दॉनों फॉन में देखने के लिए मिल रहा है और सोगरे हो दोक्या इस दो सबसे पहले बात करें दिसप्प जाइब है तो मिल रहे है science की बात करें तो इसमें मिलता है आपको 6.53 इंच का फुल HD प्लस IPS डिस्पले जिसके PPI है 395 यानि डिस्पले ज्यादा बेटर है U20 की as compared to Realme 5S और यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों इफ़न की डिस्पले में डिफरेंस आपको दिख जाएगा और आप देख पा रहे होंगे Realme 5S की डिस्पले में थोड़ा सा यलू नैस आपको देखने के लिए मिलेगी as compared to U20 U20 की डिस्पले काफी जादा सार्प है क्योंकि Full HD प्लस रिजॉलिशन है और PPI भी उसमें जादा है और साइज दोनों इफ़न का सेम है यहाँ पर लेकिन compact है U20 बात करते हैं दोनों इफ़न के hardware की और देखते हैं वहाँ क्या difference आपको देखने के लिए मिल रहा है तो हम आगें दोनों इफ़न के about device में यहाँ पर सारा hardware आपको देखेगा बात करें सब सब पहले OS की तो Funtouch OS का latest version 9.2 आपको मिल रहा है U20 में वहीं Realme 5S में आपको मिलता Color OS 6 तो यह अभी यहाँ पर पुढ़ाना OS चल रहा है साथी बात करें प्रोसेसर की तो U20 में जो प्रोसेसर है वो है Snapdragon का 675 11 nanometer technology वे वर्क करने वाला है यह प्रोसेसर octa core वही Realme 5S की बात करें तो इसमें Snapdragon का ही 665 यह भी 11 nanometer पर वर्क करता है लेकिन clock speed और game speed की बात करें तो 675 ज़्यादा अच्छा है Android 9 Pie दोनोई phone में यहाँ पर मिल रहा है वहाँ कोई difference नहीं है और यह दोनोई phone जो launch हूए है दोनोई phone एकी variant में अभी launch हूए है 4G VRAM के साथ में तो वहाँ पर भी कोई भी difference दोनोई phone में नहीं है और 665 और 675 यह एक major difference है यहाँ पर तो अगर आप gaming ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप U20 चूज कर सकते हैं क्योंकि उसकी performance ज़्यादा अच्छी है as compared to 665 GPU का भी difference है क्योंकि U20 में आपको GPU जो है Adreno 612 और Realme 5S में Adreno 610 तो यह भी एक difference है गेमिंग के लिए GPU जतना अच्छा होता है गेमिंग उतनी ज़्यादा अच्छी रहती है अब बात करते हैं दोनोई phone के screen lock यानिकी fingerprint और face lock की दोनोई phone में fingerprint और face lock मिल रहे है और बात करें अगर performance की दोनोई phone में enroll ले है face lock और fingerprint lock और हम performance चेक करेंगे कौनसा phone fast performance यहाँ पर देखा रहा है सबसे पहले fingerprint चेक कर लेते हैं तो दोस्तों मैं करता हूँ यहाँ पर tap और देखते हैं क्या होता है तो U20 unlock नहीं हुआ साइद मेरी finger सही से नहीं लगी और यह मैंने कर रहा और आप देख सकते हैं instantly unlock हो रहे हैं दोनोई phone just one tap में ही दोनोई phone unlock हो रहे हैं और कभी fast दोनोई phone का fingerprint भी work कर रहा है और आप देख सकते हैं स्क्रीन पर ही दोनोई phone के face lock भी यहाँ पर fast वर्क कर रहे हैं हाला कि U20 का face lock थोड़ा ज़्यादा अच्छा है as compared to Realme 5S वो आप देख पा रहे होंगे Realme 5S थोड़ा सा late work कर रहा है as compared to U20 साथ ही अब बात करते हैं दोनोई phone के camera की तो camera में अगर बात करें main camera की तो Realme 5S में आपको 48MP का camera मिल रहा है f value 1.8 के साथ में और Realme 5 और Realme 5S में बस यही एक difference था वहीं बात करें U20 की तो इसमें आपको मिलता है 16MP का main camera f1.8 के साथ में यानि की main camera Realme 5S का जादा वेडर है as compared to U20 और features की बात करें तो दोनोई phone में ultra wide angle lens भी आपको मिल रहा है दोनोई phone में macro shot के लिए macro lens भी आपको दिया गया है Realme 5S में चोथा camera वो depth sensor है जो की U20 में नहीं है U20 में depth sensor आपका software के जरीए किया जाएगा साथी U20 में ये portrait type effect का एक option आपको बढ़ गया है जो की आपको Realme 5S में नहीं मिलेगा केवल यहां पर आपको filter सी देखने के लिए मिलेगे साथे दोनों phone में portrait mode भी है HDR दोनों phone में है filters दोनों phone में है beauty mode भी दोनों phone में आपको मिल रहा है वहाँ पर कैसा भी कोई difference नहीं है night mode भी दोनों phone में है साथे तो जी यहां कुछ दौनई फॉन के कुछ और extra features दौनई फॉन में आपको slow motion मिल रहा है panorama shot मिल रहा है और night mode दौनई फॉन में है time lapse का option दौनई फॉन में है यहां पर कोई difference यहां पर camera features में कम से कम नहीं है U20 में एक live photo का option मिल रहा है वो आपको realme 5s में नहीं मिलेगा बाकी और कोई camera features में difference दौनई फॉन में नहीं है वीडियो recording की अगर बात करें दौनई फॉन में तो यह है दौनई फॉन का video mode और बात करते हैं अगर किस तने resolution पर आप video record कर सकते हैं दौनई फॉन में तो realme 5s में आप देख सकते हैं 4K और U20 में भी 4K यानि कि दौनई फॉन में आप 4K तक का video record कर सकते हैं यहां भी कोई भी difference आपको दौनई फॉन में देखने के लिए नहीं मिल रहा है और बात करें साथी अब दौनई फॉन के front camera की तो दोस्तों यह दौनई फॉन का front camera और front camera U20 के ज़्यादा अच्छा है क्योंकि 16 Megapixel का front camera मिल रहा है F2.0 के साथ में आपको U20 में वह ही Realme 5S में आपको मिल रहा है 13 Megapixel का साथी यह दौनई फॉन के video recording mode है और दौनई फॉन में आप front से full HD तक का video record कर पाएंगे 4K यहाँ पर support नहीं करता है साथी दौनई फॉन में portrait mode front पर दिया हुआ है और night mode front पर किसी फॉन में काम नहीं करता है HDR दौनई फॉन में है panorama shot आपको Realme 5S में मिलेगा जो कि U20 में आपको panorama shot नहीं मिलेगा बाकि HDR, filters, beauty mode, portrait mode दौनई फॉन में काम करते हैं और night mode यहाँ पर काम नहीं करता भी वो में और नहीं Realme 5S में तो front camera में कोई ज़्यादा features में difference नहीं है वस megapixel का difference है U20 का camera थोड़ा सा ज़्यादा better है as compared to Realme 5S अब देखते हैं दौनई फॉन के preloaded application तो आप देख सकते हैं काफी सारे preloaded application या third party application आपको दौनई फॉन में मिल रहे हैं दौनई फॉन एकी variant में है 4GB RAM 64GB storage तो Realme 5S का प्राइज है वो है 9,990 रुपए और वहीं बात करें U20 तो इसका प्राइज है 10,990 रुपए यानि कि 1000 रुपए ज्यादा है cost भी वो की as compared to Realme 5S लेकिन features और compact body और अच्छा चलाने की बात करें तो U20 मुझे ज़्यादा अच्छा लगा क्योंकि Realme 5S थोड़ा सा heavy हो जाता है set और compact नहीं है आप one hand उसको use नहीं कर सकते तो मैं कहूंगा U20 ज़्यादा बेडर है तो ये था हमारा Realme 5S और वीवो के U20 के बीच for comparison उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा तो please वीडियो को लाइक करना ना भूलें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलते हैं अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद है बिना इस देग